नो बकवास, सीधी बात की यार सबसे ज्यादा Battery Life देने वाले electric scooter के बारे में बताओ बताओ। तो गाइस इस वीडियो को देखो देखो पांच electric scooter के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें एल एफ पी बैटरी है, लिक्विड कूलेंट बैटरी मिलेगी और सभी ब्रांड्स है, इसमें ओल्ड ब्रांड भी है, नए ब्रांड्स भी है। एंड एब्सोल्युटली इस वीडियो को गाइस आपको देखना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाला है, क्योंकि electric scooter में मेन जो कंपोनेंट होता है, मेन जो मेंटेनेंस होता है, जो आपको आगे जाकर कुछ सालों में बड़ा झटका आपको लग सकता है बैटरी का, उसके ऊपर यार मेनली कोई बात नहीं करता। तो स्पेशली ये वीडियो आप सभी के लिए और हंड्रेड परसेंट गाइस गारंटी है कि 10 से 12 साल तक बैटरी चलने वाली है। तो अगर आपका भी प्लानिंग है आने वाले टाइम में electric scooter लेना है तो इनमें से कोई भी आप electric scooter ले सकते हो। तो चलिए गाइस विदाउट एनी वेस्ट टाइम शुरू करते हैं आज का वीडियो। और हाँ दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो सकता है बट काफी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अगर पसंद आता है तो प्लीज लाइक करना भी ना भूलिए। पांच नंबर पर है VinFast Klara S electric scooter, जो कि नया ब्रांड है इंडियन मार्केट में 2024 के मिड से तमिलनाडु में इनकी फैक्ट्री चालू होने वाली है। सबसे बेस्ट बैटरी इसमें देखने को मिलेगी, क्योंकि electric scooter में liquid cooled battery with LFP का दोनों का कॉम्बिनेशन कम ही electric scooter में देखने को मिलता है। और कंपनी खुद बताती है कि यार 12 साल तक बैटरी चलने वाली है। सो अप्रॉक्सली आप बोल सकते हो बैटरी में तो दम रहने वाला है। रिमूवेबल बैटरी मिलेगी, अपने electric scooter में आप लगा सकते हो, निकाल सकते हो। ओनली scooter एंड बैटरी है वो भी रेंट पर ले सकते हो, जैसे गोगोरो electric scooter में आता है। उसके बाद इस electric scooter की मेटल बॉडी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी कम ही electric scooter में मेटल की बॉडी देखने को मिलती है। अट्रैक्टिव लुक है, फीचर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। आपके बजट के हिसाब से आप इसको ले सकते हो। जैसे कि अगर आपको हाई फीचर्स चाहिए, बड़ा डिस्प्ले चाहिए तो वो भी ले सकते हो। बट विनफास्ट ब्रांड जो है नॉर्मल फीचर्स देता है, जिससे कम प्राइस में अपने कस्टमर को ज़्यादा रेंज दे सके। रेंज की बात करें तो विनफास्ट की क्लारा इस electric scooter की रेंज 197 किलोमीटर मतलब 200 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल जाती है। और हाँ दोस्तों, विनफास्ट की electric scooter में बोश कंपनी की मोटर भी देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 90 के एम पी एच का टॉप स्पीड देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं इस electric scooter की प्राइसिंग के बारे में एंड फाइनली कब तक देखने को मिलेगी, तो प्राइसिंग जो रहेगी वो हम ग्लोबल से इंडियन करेंसी से अगर हम कन्वर्ट करते तो one lakh ten thousand rupees तक एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग दिखा रहा है। बट फिर भी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड भी होगा तो बेस्ट आपके लिए ऑप्शन रहने वाला है। एंड और भी कई सारे फीचर्स है जो कि इंडियन मार्केट में आने के बाद काफ़ी रिवील करने वाली कंपनी। एंड विनफास्ट जो है काफ़ी बड़ा ब्रांड है, specially electric scooter and electric car के ऊपर ये काम करता है। अगर हम एक्सपेक्टिंग लॉन्चिंग की बात करें तो 2024 के मिड के बाद आपको ये electric scooter इंडियन मार्केट में लॉन्चिंग हो सकती है। एंड इस पर मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया था। तो उसके बाद गाइस आता है नेक्स्ट electric scooter जो कि है रिवॉट एन एक्स हंड्रेड। आपने नाम तो सुना ही होगा और काफ़ी वीडियोस भी देखे होंगे। ऑलरेडी ये electric scooter लॉन्च हो चुकी है। सबसे पहले 89,000 से इनकी प्राइसिंग शुरू होती है, जो कि अप्रॉक्सली 1.5 लाख के ऊपर जाती है। एंड कंपनी ने पहले ही बता दिया है कि काफ़ी बड़ी बैटरी रहने वाली है, प्लस इसमें आपको दो बैटरी मिलेगी, मतलब एक बैटरी जो है कम्प्लीटली electric scooter को चलाएगी, लेकिन एक बैटरी आपको स्मॉलर साइज की मिलेगी जो आपको इमरजेंसी में काफ़ी यूज होने वाली है, जिससे आपको 10-15 किलोमीटर की electric scooter चलने वाली है, जो कि काफ़ी कंपनी इमरजेंसी बैटरी electric scooter में नहीं देती। मेन बैटरी में दिक्कत आने के बाद काफ़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। एल बैटरी है तो 10 साल तक तो चलने ही वाली है। एंड रेंज जो आपको 100 kilometre 200 kilometre 300 kilometre and उससे भी आपको प्लस में ऑफलैंडर मॉडल आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको प्लस 200 किलोमीटर की आप रिमूवेबल बैटरी लगा सकते हो। तो टोटल आपको 500 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिलने वाला है। और कंपनी का कहना है कि हम इस electric scooter को मेनली सभी कस्टमर के हिसाब से डिज़ाइन किया है, जैसे कि जिनका भी बजट काफ़ी कम है, कम फीचर्स चाहिए तो उनके लिए क्लासिक मॉडल है, उससे ऊपर जाना है तो आपको प्रो मॉडल मिलता है, उससे भी आपको काफ़ी अच्छा चाहिए तो ऑफलैंडर भी देखने को मिल जाता है। मतलब बजट प्राइस में आपको देखने को मिलेगा। टॉप स्पीड की बात करें तो 110 के का टॉप स्पीड देखने को मिल जाता है, ज़ीरो टू फोर्टी सेकंड में जाती है। बैटरी की बात करें तो 5.7 किलो की बैटरी है और फीचर्स की बात करें तो क्रूज कंट्रोल मिलेगा। फ्रंट में आपको डैश कैमरा भी electric scooter में देखने को मिलने वाला है एंड और भी कई सारे नए जनरेशन के फीचर्स इस electric scooter में देखने को मिलने वाले हैं। कंपनी का कहना है कि हम इस electric scooter की मीडिया रिव्यू जो है अप्रैल मई महीने में करने वाले एंड जून से इस electric scooter की डिलीवरी भी चालू होने वाली है। तो चलिए गाइस दोस्तों अभी बात करते हैं नेक्स्ट electric scooter के बारे में, ओला Electric. ओला Electric की बात करेगा तो काफी फ्रेंड्स बोलेंगे यार ओला को आपने कैसे ऐड किया, इसकी सर्विस अच्छी नहीं है। तो गाइस देखो यार सर्विस जो है काफी सारे सिटीज पर अच्छी है, काफी सारे सिटीज पर अच्छी नहीं है, लेकिन जो बैटरी है जिस पर अभी ओला काम कर रही है वो बैटरी नेक्स्ट लेवल रहने वाली है, क्योंकि यार कंपनी खुद आठ साल की वारंटी दे रही है, तो आप यार अंदाजा लगा सकते हो कि यार उससे भी ऊपर जा सकते, क्योंकि प्लस दो साल आप बढ़ाते हो, आठ साल और दो साल मतलब दस साल तक बैटरी जाने ही जाने वाली है। क्योंकि ऐसे काफी ब्रांड्स है जो कि वारंटी तीन साल की देती है, बट बैटरी जो उससे एक दो साल आगे जाती ही जाती है। और ओला Electric की ये स्पेशलिटी है कि ये इजीली कहाँ पर भी अवेलेबल हो जाती है एंड इंडियन मार्केट में अभी सबसे अच्छे प्राइस में मिलने वाली electric scooter ओला की ही electric scooter है। और सभी ब्रांड्स ने अपने electric scooter के प्राइसिंग बढ़ा दिए है अप्रैल महीने के बाद, लेकिन ओला Electric ने अभी पहले के ही प्राइस में सेल कर रही है एंड काफी अच्छे फीचर्स भी मिलते हैं। बस आपको ये देखना है कि आपके सिटी में सर्विस कैसी है। अगर सर्विस अच्छी है तो आपको ओला की electric scooter काफी अच्छी हो सकती है। तो कमेंट करके जरूर बताना कि यार आपके सिटी में सर्विस कैसी है, जिससे काफी सारे यूजर को पता चल सके यार कैसी सर्विस जो है ओला दे रहा है। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट electric scooter के बारे में, गोगोरो इलेक्ट्रिक। दोस्तों गोगोरो जो है ग्लोबल प्लेयर है। इंडियन मार्केट में आने से पहले इन्होंने काफी टेस्टिंग की है एंड इंडिया में अभी डिलीवरी कंपनी के साथ इन्होंने पार्टनरशिप किया है, जिससे अंदाजा लगा सकते हैं कि यार कस्टमर को क्या चाहिए। जिप्पी ब्रांड के साथ इन्होंने पार्टनरशिप इंडिया में कर दी है। लेकिन गाइस scooter में दम काफी है, स्पेशली मेरे को इसकी बैटरी काफी अच्छी लगती है। छह सेकेंड में फुल चार्ज वाली बैटरी लेके जाओ। एंड गोगोरो का कहना है कि हम जब इस electric scooter को लॉन्च करेंगे तब से ही काफी सारे सिटीज पर स्वैपिंग नेटवर्क अवेलेबल करने वाले हैं। जैसे कि ओला Electric ने जो है अपने चार्जिंग नेटवर्क ऐड किए हैं, वैसे जो है गोगोरो के भी स्वैपिंग स्टेशन आपको देखने को मिलने वाले हैं। सबसे पहले ओनली स्कूटर भी ले सकते हो। एग्जाम्पल अगर स्कूटर की प्राइस फिफ्टी थाउजेंड है तो फिफ्टी थाउजेंड देना है एंड जो बैटरी है वो आप रेंट पर ले सकते हो, जितना यूज करोगे उतना यूज करो, लाइफ टाइम तक बैटरी की टेंशन ही नहीं है। अदरवाइज आप दोनों भी ले सकते हो, जिसकी expecting pricing one lakh ten thousand से लेकर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक रहने वाली है, क्योंकि कंपनी के पास फंडिंग का कोई इशू नहीं है। सिर्फ इनको जो है इंडियन मार्केट में बड़ी बड़ी कंपनी को टक्कर देना है, जो कि ओला इलेक्ट्रिक है। सो इनके प्राइसिंग के आसपास इसकी प्राइसिंग रहने वाली है। फीचर्स की बात करें तो नए जनरेशन के सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। डिस्प्ले आपको जरा थोड़ा सा अलग सा मिलेगा, क्योंकि नए जनरेशन की electric scooter है, ग्लोबली से इंडियन मार्केट में आने वाली है। सो एब्सोल्युटली कुछ अलग तो रहने ही रहने वाला है। और गोगोरो electric scooter की फैक्ट्री की बात करें, कब तक ये लॉन्च करने वाली है, जून जुलाई से ही फैक्ट्री स्टार्ट करने का प्लानिंग किया है, जो कि पहले से ही इनका काम चल रहा है। एंड कुछ महीनों पहले एक electric scooter को इन्होंने अनवील भी किया था, जिसका नाम गोगोरो पल्स था, जिसकी रेंज आपको 180 किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर तक रेंज मिलने वाली है और रिमूवेबल बैटरी मिलने वाली, तो नो टेंशन आप रह सकते हो। तो चलिए यार दोस्तों, काफी बातें की है। अभी एक बड़ा ब्रांड है जो कि इंडियन मार्केट में आने के बाद तबाही करने वाला है। सबसे ज्यादा बैटरी लाइफ देखने वाली electric scooter आपको ये ब्रांड प्रोवाइड कर सकता है। इंडियन ब्रांड है और काफी टाइम से इंडिया में इनकी आईसी इंजन के स्कूटर जो है काफी सेल होते हैं और मोस्टली वेटिंग पर यही आता है। होंडा की electric scooter की बात करें बैटरी के बारे में, सैमसंग एंड पैनासोनिक के सेल्स इन्होंने यूज किए हैं जो कि काफी टाइम तक चलते हैं। और दोस्तों होंडा जो है अपने खुद बैटरी मैन्युफैक्चर करता है एंड इंडियन मार्केट में इनकी काफी अच्छी वैल्यू है, ट्रस्टेड ब्रांड है, इसीलिए कहाँ पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला है। और कंपनी का कहना है कि स्टार्टिंग में इंडियन मार्केट में हम तीन electric scooter को अनवील कर सकते हैं, जिसमें activa electric रहने वाला है, दूसरा थोड़ा सा उसे छोटा है एंड तीसरा जो है स्पेशली डिलीवरी कंपनी के लिए रहने वाला है। और काफी टाइम हो गया गाइस इंडियन मार्केट में इनकी टेस्टिंग ही चल रही है। फाइनली अभी बात करती है यार इसकी एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग क्या रहेगी एंड कब तक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो गाइस देखो यार, सबसे पहले ट्रस्टेड ब्रांड की electric scooter है, कहाँ पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करती, चाहे बैटरी हो चाहे मोटर हो। बैटरी तो अच्छी मिलने वाली, जिसमें आपको 130 किलोमीटर से लेकर 180 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिलने वाली है। एंड जल्दी जल्दी में कुछ भी प्रोडक्ट यहाँ पर इंडियन मार्केट में होंडा लॉन्च नहीं कर सकती, इसीलिए इन्होंने काफी बार डेट चेंज की है। अभी मई महीने में इन्होंने बोला है कि हम इस electric scooter को अनवील करने वाले इंडियन मार्केट में, एंड तब से काफी कस्टमर इसके लिए रुके हैं, क्योंकि जो इसकी प्राइसिंग रहेगी वो Bajaj Chetak, TVS iQube and Hero MotoCorp की विडा, जो ट्रस्टेड ब्रांड की electric scooter है, इनके प्राइसिंग के कंपटीशन में आने वाली है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर वन लाख थर्टी थाउजेंड तक एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग रह सकती है। सो दोस्तों ये थे कुछ पांच electric scooter जो कि आपको सभी को पता होनी चाहिए, क्योंकि इसमें आपको Higher Battery Life मिलती है, क्योंकि जो दूसरी कंपनी है वो काफी कम वारंटी देती है, जिससे आपको आगे जाकर बहुत ही बड़ा मेंटेनेंस देना पड़ सकता है। तो इन पांचों में से आपको कौन सी अच्छी लगी, क्यों अच्छी लगी, कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताना। तो चलिए अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
It's not a game, it's a rage thing.